methi ki sabji खा खा के अगर आप बोर हो गए हो तो मेथी का कुछ अलग ट्राई करें। और अगर आपके घर में जो methi ki sabji या मेथी का पराठा नहीं खाता होगा ना तो एक बार ये रेसिपी आप बना के उनको खिलाएँ। यकीन मानिए किलो किलो भर मेथी ख़त्म हो जाएगी आपके घर में। Hello friends, welcome back to my channel cooking with Rekha. तो चलिए झटपट से शुरू करते हैं ये मज़ेदार सी रेसिपी। तो सबसे पहले मैंने ले लिया है एक बंच हरी मेथी। मेथी को मैंने तोड़ लिया था और अच्छी तरीके से तीन से चार बार पानी से धो लिया है। और अभी मेथी को एकदम बारीक बारीक काट लेना है। जैसे हम सब्जी के लिए काटते हैं या पराठे के लिए ना, वैसे उसी तरीके से हमें इसे एकदम बारीक काट लेना है। चैनल पे जो पहली बार आ रहे हैं सो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए मेथी हमारी कट चुकी है, इसे डाल देंगे एक बड़े बर्तन में। और अब ले लेना है एक मीडियम साइज़ का प्याज। प्याज मैंने छील लिया है और अभी इसे लच्छे में काटेंगे। देखिए एकदम पतला पतला लच्छे में काट लेंगे हम इसको और फिर इसको अच्छी तरीके से इसके सारे लेयर निकाल लेना है। देखिए इस तरीके से निकाल के और इसे भी उसी बर्तन में डाल देना है जिसमें हमने मेथी डाली हुई है। और अब लिया मैंने दो हरी मिर्च और एक छोटा सा टुकड़ा अदरक का। और हरी मिर्च और अदरक दोनों को एकदम रैंडम काट लेना है, ज़्यादा बारीक नहीं काटना है क्योंकि हमें इसे पीसना है, तो इसलिए अच्छी तरीके से इसको काट के और हमें डाल देना है मिक्सी जार में। ये मैंने इसमें डाला है एक चम्मच साबुत धनिया, एक चम्मच सौंफ और एक चम्मच जीरा डाल के इसे पीस लेना है। एकदम दरदरा पीसना है इस तरीके से, देखिए ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है। तो चलिए इसे भी डाल देते हैं हम उसी बर्तन में जिसमें हमने मेथी और प्याज को डाला हुआ है। तो अब डाल देना है इसमें एक चम्मच के करीब सफ़ेद वाला तिल और आधा चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक ही चम्मच हमें इसमें डालना है नमक। और ये मैंने ले लिया है एक मीडियम साइज़ की आलू। आलू को छील लेना है अच्छी तरीके से और फिर एक, एक बर्तन में पानी ले लेना है और उसमें हम आलू को ग्रेट करेंगे। एकदम लच्छे में काटना है आलू को भी अच्छी तरीके से। देखिए जैसे हम लौकी और मूली को ग्रेट करते हैं ना, उसी तरीके से हमें इसे लच्छे में ग्रेट करना है। अभी दो से तीन पानी आलू को धो लेना है और धोने के बाद में हमें इसी मेथी में आलू को भी डाल देना है। और अब डालेंगे इसमें एक कप के करीब makke ka aata और वही एक कप हमें इसमें डाल देना है बेसन। और ये मैंने ले लिया है हरी धनिया। हरी धनिया भी एक बंच ले लें क्योंकि धनिया इसमें डालने से उसका टेस्ट अच्छा लगता है और थोड़ी सी मेथी की कड़वाहट क्या कम हो जाती है धनिया डालने से। तो धनिया को भी बारीक काट लिया है मैंने और उसे भी डाल देना है उसी बर्तन में जिसमें हमने सारी चीज़ें डाली है। ये मैंने इसमें एक चम्मच लहसुन का पेस्ट डाला हुआ है, ये ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डालें और नहीं तो फिर स्किप भी कर सकते हैं। अब सारी चीज़ों को अच्छी तरीके से मिला लेना है। पानी इसमें बिल्कुल नहीं डालना है, इस चीज़ का ध्यान रहे। इतना मॉइस्चर मेथी और आलू में होगा ना कि आपका ये अच्छी तरीके से डो तैयार हो जाएगा बिना पानी के। और अब मैंने ले लिया है थोड़ा सा ऑयल और ऑयल लेके हमें इसकी छोटी-छोटी टिक्कियाँ बना लेनी है।
जैसे हम वड़े बनाते हैं ना, उसी तरीके का हमें इसकी टिक्की बनानी है, एकदम गोल गोल। छोटा बड़ा जिस हिसाब से आप चाहें या शेप भी आप जिस हिसाब से चाहें उस हिसाब से दे सकते हैं। देखिए मैंने इस तरीके से बनाया हुआ है और इसे रख देंगे प्लेट में। और सारी टिक्कियों को हमें तैयार कर लेना है, उसके बाद में हम इसको फ्राई करेंगे। आप इसे चाहें तो शैलो फ्राई करें या फिर डीप फ्राई करें या फिर एयर फ्राई, कुछ भी आप कर सकते हैं जिस हिसाब से आप खाना चाहें बना के। तो अभी सारी टिक्की तैयार हो चुकी है और चलिए हम इसे फ्राई करते हैं, जिसके लिए मैंने चढ़ा दिया है गैस पे पैन और पैन में डाल दिया है तेल। तेल आप या तो सरसों के तेल से फ्राई करें या फिर आप चाहें तो रिफाइंड ऑयल से, किसी से भी आप कर सकते हैं फ्राई। और तेल गर्म हो जाए उसके बाद में हमें मीडियम लो फ्लेम पे गैस को कर देना है और फिर हम सारी टिक्कियों को इसमें डाल देंगे। मैं इसे शैलो फ्राई कर रही हूँ, आप इसे डीप फ्राई भी कर सकते हैं कढ़ाई में और चाहें तो इसे एयर फ्राई कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छा मेथी का वड़ा तैयार होगा, एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिए इसको आसानी से एकदम धीरे धीरे पलटना है, नहीं तो टूटने का डर रहता है, क्योंकि हमने इसमें डाला हुआ है मक्के का आटा और बाइंडिंग के लिए डाला था बेसन। और आप चाहें तो मक्के के आटे की जगह चावल का आटा डाल सकते हैं या फिर चाहें तो आप पोहा भी इसमें पीस के डाल सकते हैं। सूखा पोहा हमें डालना है इसमें, ध्यान रहे गीला नहीं। तभी देखिए फ्राई हो चुका है वड़ा हमारा, इसको छान लेना है और एक छन्नी में इसको छान के रखेंगे। छन्नी में रखने के फ़ायदे मैं बताती हूँ आपको। छन्नी में रखने से क्या काफ़ी देर तक आपका वड़ा कुरकुरा और crispy रहेगा। तो सारे वड़े को छान के उसमें रख दिया है और जो तेल में बचा हुआ है ना छोटा छोटा पीस, इसे अच्छी तरीके से छान लें, उसके बाद में दोबारा आप तलें। इस चीज़ का ध्यान दें, नहीं तो क्या होता है ना वो छोटे छोटे पीसेस जो होते हैं दूसरे वाले वड़े में लग जाते हैं, तो इससे वड़ा काला पड़ जाता है और खाने का टेस्ट भी ख़राब हो जाता है। तो और भी वड़े मैं इसमें डाल के फ्राई कर ले रही हूँ। ये नाश्ता आप शाम को चाय के साथ खा सकते हैं या फिर इसको टिफ़िन में भी दे सकते हैं बच्चों को। वैसे तो ये गर्मा गर्म ही अच्छा लगता है, लेकिन हाँ ठंडा होने के बाद भी टेस्ट इसका बिल्कुल अच्छा लगेगा। तो देखिए एकदम कुरकुरा और गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम फ्राई कर लेंगे और सारे वड़े को निकाल के हमें इसमें छन्नी में डाल देना है। तो तिल ज़रूर डालें ये वाले वड़े में, तिल डालने से उसका टेस्ट अच्छा लगता है और देखने में भी अच्छा लगता है। तो देखिए वड़ा हमारा बनके तैयार हो चुका है। तो चलिए एक वड़ा मैं लेके आपको दिखाती हूँ कितना crispy और कुरकुरा बना हुआ है ये। इसी तरीके का वड़ा फ्राई करें ताकि बाहर से कुरकुरा और crispy हो। अब आप इसे सॉस के साथ सर्व करें या चटनी के साथ सर्व करें। चलिए मैं एक आपको तोड़ के भी दिखाती हूँ। देखिए अंदर से कितना एकदम सॉफ्ट और बाहर से एकदम कुरकुरा बना हुआ है। तो आप सॉस, चटनी या ऐसे भी खा सकते हो चाय के साथ। बहुत ही टेस्टी और बहुत ही बढ़िया लगता है ये वड़ा। तो एक बार आप भी ज़रूर ट्राई करें और कमेंट में बताइएगा कि कैसा लगा। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कर देना। तो फिर मिलते हैं मेरे आने वाली कोई नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बड़ा बनाइए, खाइए और विंटर का एंजॉय कीजिए। Bye bye.